नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi, एक और वीडियो में आपका स्वागत है। चैप्टर 69 की एक छोटी सी वीडियो, यहाँ पे इस चैप्टर को खत्म करना है। नेशनल पार्टीज और स्टेट पार्टीज को रिकॉग्निशन कैसे दिया जाता है। अगर एक नेशनल पार्टी को रिकॉग्निशन देना है एज अ नेशनल पार्टी, एक अगर पॉलिटिकल पार्टी को रिकॉग्निशन देना है एज अ नेशनल पार्टी तो क्या कंडीशंस हैं। सिमिलरली किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को रिकॉग्निशन देना है एज अ स्टेट पार्टी तो क्या कंडीशंस और स्पेशल प्रिविलेजेस क्या है इनके, बस इसको यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, इलेक्शन कमीशन के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो रजिस्टर करेगा पॉलिटिकल पार्टीज को। अगर कोई एक particular person political party float कर रहा है किसी इलेक्शन के लिए तो उसको अपने इस डिसीजन को जाके इलेक्शन कमीशन को बताना पड़ेगा ताकि इलेक्शन कमीशन उस पॉलिटिकल पार्टी को रजिस्टर कर सके। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, पॉलिटिकल पार्टी को रजिस्टर करने का फॉर्मल प्रोसेस होता है। उस पॉलिटिकल पार्टी के अंदर जो उसके कैंडिडेट्स होंगे वो अपना नॉमिनेशन फाइल करेंगे, उस पॉलिटिकल पार्टी को एक सिंबल एलोकेट करेगा इलेक्शन कमीशन, तो बहुत से काम होते हैं। ठीक है, तो इलेक्शन कमीशन पॉलिटिकल पार्टी को रजिस्टर करता है और उनकी पोल परफॉर्मेंस के हिसाब से, उन्होंने इलेक्शन में जैसे भी परफॉर्म किया है उसके हिसाब से उन पॉलिटिकल पार्टीज को नेशनल पार्टी या स्टेट पार्टी का दर्जा दिया जाता है। मान लीजिए कोई पार्टी इलेक्ट ये नेशनल पार्टी नहीं है या स्टेट पार्टी नहीं है, तो अगर कोई एक पॉलिटिकल पार्टी रिकॉग्नाइज्ड है, आपका मतलब रिकॉग्नाइज्ड कहने का मतलब है कि रजिस्टर्ड है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक पॉलिटिकल पार्टी को रजिस्टर कर रखा है, रजिस्टर करना जरूरी है, लेकिन रजिस्टर करने के बाद भी अपने पोल परफॉर्मेंस के बाद ना वो नेशनल पार्टी बन पाई ना वो स्टेट पार्टी बन पाई, तो उसको क्या बोला जाएगा? उसको बोला जाएगा रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी। जी, कोई रिकॉग्निशन दो तरीके से मिलेगा, या तो that party will be recognised as a national party या फिर that party will be recognised as a state party. अगर वो ना नेशनल पार्टी है ना स्टेट पार्टी है बट इलेक्शन कमीशन के पास रजिस्टर्ड है, तो वो एक रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी बन जाएगी। ठीक है भाई, अब देखिए, जो भी पार्टी रिकॉग्नाइज की जाती है एज अ नेशनल पार्टी या एज अ स्टेट पार्टी, उसके बाद उनको कुछ सर्टेन प्रिविलेजेस मिलते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर कोई नेशनल पार्टी या स्टेट पार्टी बन जाती है तो ऑब्वियसली बात उसको एक पार्टी सिंबल मिल जाएगा, वो पार्टी सिंबल उसके लिए एक्सक्लूसिवली रिजर्व्ड होगा। जो पॉलिटिकल ब्रॉडकास्ट होते हैं स्टेट ओन्ड टेलीविजन और रेडियो स्टेशन पे, जैसे कि ऑल इंडिया रेडियो हो गया, स्टेट ओन्ड टेलीविजन जैसे कि दूरदर्शन हो गया, प्राइवेट टेलीविजन पे अगर आपको एडवर्टीजमेंट करना है तो पैसा खत्म करना पड़ेगा, तो जिसके पास पैसा है वही खत्म कर पाएगा। लेकिन ये जो पब्लिक ओन्ड टेलीविजन होता है, जैसे दूरदर्शन हो गया या लोकल लेवल पे कोई सरकार का चैनल चल रहा है, ऑल इंडिया रेडियो, आकाशवाणी हो गया, अभी ये तो पब्लिक पैसे से चल रहे हैं, तो इन चैनल्स के ऊपर कौन सी पॉलिटिकल पार्टी कितने समय के लिए अपना एडवर्टीजमेंट कर सकती है, इस बात पे डिपेंडेंट डिपेंड करेगा कि वो स्टेट पार्टी है या नेशनल पार्टी है, पिछले इलेक्शन में उसने कितने वोट कैटर किए, इन सब चीजों पे डिपेंड करेगा। फिर एक्सेस टू इलेक्टोरल रोल, एक्सेस टू इलेक्टोरल रोल का मतलब ये नहीं है कि इलेक्टोरल रोल में जितने भी लोग वोट डालने आ रहे हैं उनके पूरा एड्रेस एड्रेस सब पकड़ा के पॉलिटिकल पार्टीज को दे दिया जाएगा, नहीं। इलेक्टोरल रोल का मतलब ये है कि किसी एक पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी में कितने लोग हैं, ओके, उन लोगों में से कौन-कौन वोट डालने लायक हैं, ठीक है ना, किस किस इलाके में कितने लोग कंसंट्रेटेड हैं, जिससे वो पॉलिटिकल पार्टीज अपनी पॉलिटिकल कैंपेनिंग प्लान कर सकें। ये पॉलिटिकल पार्टीज अपनी कैंपेनिंग करते हैं, पॉलिटिकल रैलीज निकालते हैं, इलेक्शन से पहले रैलियां चल रही होती हैं, तो भाई रैली के लिए घूमना पड़ेगा ना, क्षेत्र में जाके घूमना पड़ेगा, मोबिलाइज करना पड़ेगा मासेस को, और ग्राउंड लेवल पे कार्यकर्ता करते हैं ये पार्टी के। तो उन कार्यकर्ताओं को और पार्टी बॉसेस को पता होना चाहिए कि भैया कहाँ पे पॉपुलेशन है, इस कॉन्स्टिट्यूएंसी वाले कहाँ पे लोग वोट डालने आएंगे, ओके। और इससे ट्रेंड्स भी आइडेंटिफाई करती हैं पॉलिटिकल पार्टीज। ये पॉलिटिकल पार्टीज पूरे कह सकते हो कि पब्लिक रिलेशन मीडिया हाउसेस को हायर करती हैं, उनकी मार्केटिंग सर्विसेज का इस्तेमाल करती हैं, ये उन क्लस्टर्स को आइडेंटिफाई करती हैं जहां से इनको वोट मिलते हैं, ये उन क्लस्टर्स को भी आइडेंटिफाई करती हैं जहां से इनको वोट नहीं मिलते हैं, जहां से वोट नहीं मिले तो भाई क्यों नहीं मिले, तो वहां पे जाके उस हिसाब की कैंपेनिंग करना, अपना इलेक्शन मैनिफेस्टो छापना, ये सब चीजें हैं। तो कहीं ना कहीं अगर पॉलिटिकल पार्टी को रिकॉग्निशन मिला हुआ है नेशनल पार्टी की तरह या स्टेट पार्टी की तरह, तो उस पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी को इस बात का काफी फायदा होता है। और किसी एक नेशनल पार्टी को अगर एक सिंबल एलोकेट कर दिया इलेक्शन कमीशन ने, तो वो सिंबल वो पर्टिकुलर नेशनल पार्टी पूरे देश में कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकती है। सिमिलरली अगर स्टेट पार्टी को इस तरह रिकॉग्निशन मिला है तो स्टेट पार्टी वाला जो सिंबल है वो सिंबल वो स्टेट पार्टी उस स्टेट में हर जगह इस्तेमाल कर सकती है। तो भाई नेशनल पार्टी अगर आपको रिकॉग्नाइज किया गया और आपके पास कोई सिंबल है तो आप पूरे देश में उसका इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको स्टेट पार्टी रिकॉग्नाइज किया गया है और आपके पास एक सिंबल है तो उस सिंबल को आप उस स्टेट में हर जगह इस्तेमाल कर सकते हो। और एक रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी जो कि ना स्टेट पार्टी है ना नेशनल पार्टी है, उसको भी एक सिंबल एलोकेट किया जाएगा। वो पार्टी उस सिंबल को चुन सकती है from a list of free symbols. Election commission of India के पास एक लिस्ट ऑफ फ्री सिंबल्स है और उसमें से कोई भी सिंबल एक पर्टिकुलर रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी अपने लिए चुन सकती है। तो कल की डेट में मैं, मेरे पास मान लीजिए कि पांच दस हजार करोड़ रुपए आ जाएं और मुझे जोश चढ़े कि भैया मैं इलेक्शन लड़ूंगा, ठीक है ना, तो मैं इलेक्शन कमीशन के पास जाऊंगा, इलेक्शन कमीशन मेरी पॉलिटिकल पार्टी को एक रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी का दर्जा देगी और मुझसे बोलेगी कि ये फ्री सिंबल्स की लिस्ट है, इसमें अपने लिए चुन लो। समझ गए? तो कुछ इस तरीके से काम होता है। फिर और भी बहुत से फायदे हैं। अगर किसी रिकॉग्नाइज्ड पार्टी के किसी कैंडिडेट को अपना नॉमिनेशन फाइल करना है तो उसको एक प्रपोजर चाहिए होता है। नॉमिनेशन मतलब कि बेसिकली एक पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर ये बोल रहा है कि भाई मैं इस विधानसभा के या इस लोकसभा के इलेक्शन में इस सीट के लिए अपना नाम मैं सामने रख रहा हूं। तो ऐसे केसेस में उसके नाम को प्रपोज करने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के सामने केवल एक प्रपोजर चाहिए।
फिर भाई उसके आगे एक चीज होती है स्टार कैंपेनर्स। जो रिकॉग्नाइज्ड पार्टीज होती है उनके लिए 40 स्टार कैंपेनर्स की परमिशन होती है, ओके। और जो रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टीज होती है उनके लिए 20 स्टार कैंपेनर्स की परमिशन होती है। स्टार कैंपेनर क्या होता है? स्टार कैंपेनर एक ऐसा चेहरा होता है उस पॉलिटिकल पार्टी का जो कि बहुत फेमस होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करिए तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के लिए आप स्टार कैंपेनर कह सकते हैं किसको? राहुल गांधी की। राहुल गांधी जी की भी अपनी फैन फॉलोइंग है, नो डाउट उनको बहुत से लोग क्रिटिसाइज भी करते हैं और बहुत से लोग राहुल गांधी को मानते भी हैं, ठीक है ना, वो अपनी अपनी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है। लेकिन राहुल गांधी आप कह सकते हो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के एक फेस है। तो मान लीजिए कहीं पे अगर कैंपेनिंग हो रही तो राहुल गांधी जी जाके as a star campaigner camping कर सकते हैं। कैंपेन मतलब कि इंडियन नेशनल कांग्रेस को प्रमोट कर सकते हैं। रिसेंटली कमलनाथ जी मध्य प्रदेश में स्टार कैंपेनर बनाए गए थे इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से। एक इश्यू उठा था Kamal Nath versus election commission of India. यहां पे मैंने आपको इस वीडियो में बहुत प्रॉपर तरीके से समझाया है कि बेसिकली ये स्टार कैंपेनर कैसे काम करते हैं और इस स्टार कैंपेनर के ऊपर क्या चेक्स एंड बैलेंसेस लगा सकती है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। तो कमलनाथ मेरे नाम के साथ Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको ये पर्टिकुलर वीडियो मिल जाएगी। इस पर्टिकुलर वीडियो को जरूर देखें क्योंकि ये बेसिक वीडियो, ये एक्चुअली ये जो टॉपिक है ना, ये न्यूज में रहा है and that becomes very important for all types of examination. तो समझ गए ना स्टार कैंपेनर्स क्या होते हैं? स्टार कैंपेनर जो कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को किसी एक पर्टिकुलर इलेक्शन में प्रमोट करते हैं, वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन हो सकते हैं, वो लोकसभा के इलेक्शन हो सकते हैं, ठीक है भाई। और इन स्टार कैंपेनर्स के जो भी ट्रेवल एक्सपेंसेस होंगे, आपको पता है चाहे लोकसभा के इलेक्शन हो रहे हो चाहे राज्यसभा के इलेक्शन हो रहे हो, तो अब मान लीजिए वायनाड में लोकसभा के इलेक्शन हो रहे हैं और वायनाड में राहुल गांधी जी के अलावा कोई दूसरा कांग्रेस का कैंडिडेट खड़ा हुआ है, हालांकि वायनाड से अभी एमपी राहुल गांधी है, ठीक है ना भाई, तो कोई कांग्रेस का कैंडिडेट वायनाड से खड़ा हुआ है इलेक्शन लड़ने के लिए, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस के उस कैंडिडेट को प्रमोट करने के लिए मान लीजिए राहुल गांधी जी वायनाड विजिट करते हैं, तो जो राहुल गांधी जी का विजिट करने का और कैंपेन करने का जो खर्चा होगा ना, वो उस पर्टिकुलर कैंडिडेट की खर्चे के लिमिट में काउंट नहीं किया जाएगा जो कि लोकसभा की वायनाड की सीट पर खड़ा हुआ है कांग्रेस की तरफ से। क्योंकि आपको पता है कि लोकसभा के लिए भी और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए भी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी पे मैक्सिमम खर्चा कितना कर सकते हैं, इसकी लिमिट सेट कर रखी है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने। तो स्टार कैंपेनर्स जब ट्रेवल करके कहीं पे इलेक्शन का प्रमोशन करते हैं तो उनका जो खर्चा होता है ना, उसको उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के जो टोटल खर्चे की लिमिट है उसमें काउंट नहीं किया जाता, ठीक है भाई, ओके। तो ये कुछ चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। आगे बात करते हैं conditions for recognition as a national party. अगर एक पार्टी को नेशनल पार्टी रिकॉग्नाइज करना है तो भाई क्या कंडीशंस फुलफिल होनी चाहिए, तो कंडीशंस देख लेते हैं एक बार के लिए। पहली कंडीशन, If it secures 6% of the valid votes polled in any four or more states at a general election to the Lok Sabha or to the Legislative Assembly, and in addition it wins 4 seats in the Lok Sabha from any state or states. यहाँ एंड लगा हुआ है, मतलब ये दोनों कंडीशंस फुलफिल होनी चाहिए। तो भैया अगर एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसने किसी एक स्टेट से या एक से ज्यादा स्टेट में टोटल 4 लोकसभा की सीट जीती हो, ओके, तो किसी एक स्टेट से 4 लोकसभा की सीट या एक से ज्यादा स्टेट से 4 लोकसभा की टोटल सीट्स, और उसके साथ साथ general election to the Lok Sabha में, general election to the Lok Sabha में जो number of valid vote poll हुए हैं 4 या 4 से ज्यादा स्टेट्स में, उसके कम से कम 6% वोट उस पॉलिटिकल पार्टी को मिले हो, या फिर legislative assembly of a state में जो भी वोट्स पोल हुए हैं उसके 6% के वैलिड वोट से ज्यादा मिले। समझिए यहां पे लोकसभा में जब इलेक्शन हो रहे होंगे तो सारे स्टेट्स में वोट पड़ रहे होंगे, ठीक है ना भाई। तो लोकसभा के इलेक्शन में सारे स्टेट्स में वोट पड़ रहे होंगे, तो 4 या 4 से ज्यादा स्टेट्स में अगर उस पॉलिटिकल पार्टी को नंबर ऑफ वैलिड वोट्स का 6% मिलता है, या फिर legislative assembly of the state के वोट पड़ रहे हो, और legislative assembly of the state मतलब 4 स्टेट्स या 4 से ज्यादा स्टेट्स के लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस में अगर 6% ऑफ द वैलिड वोट्स कोई एक पॉलिटिकल पार्टी खींच ले जाती है, उसके साथ साथ वो 4 सीट जीत जाती है लोकसभा में किसी एक स्टेट से या एक से ज्यादा स्टेट्स में, तो वो पार्टी नेशनल पार्टी बन जाएगी, ठीक है ना भाई। यहां पे ऑप्शनल प्रोविजन ये है कि या तो उसने 6% वैलिड वोट ले लिए 4 या 4 स्टेट से लोकसभा के इलेक्शंस में, या फिर लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस हुए तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, उड़ीसा के इलेक्शन हुए, और इन 4 स्टेट्स में 6% से ज्यादा वैलिड वोट एक पॉलिटिकल पार्टी ले गई, और उसके साथ साथ वो 4 वोट सीटें ले गई लोकसभा में एक स्टेट से एक से ज्यादा स्टेट्स में, तो वो नेशनल पार्टी बन जाएगी, ठीक है। तो या तो लोकसभा या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में 4 स्टेट्स में वैलिड वोट्स के 6% से ज्यादा, 4 या 4 स्टेट्स, और उसके साथ 4 सीटें इन लोकसभा, एक स्टेट से या एक से ज्यादा स्टेट से, तो क्या हो गई, नेशनल पार्टी होगी। दूसरा point, if it wins 2% of the seats in Lok Sabha at a general election and these candidates are elected from 3 different states, मतलब कि कम से कम 2% सीट जीती हो लोकसभा में। अभी के लिए मान लीजिए कि लोकसभा में 543 सीटें हैं, ओके, 550 सीटें मान लीजिए to be to be round off. इस 550 सीटें का 2% कितना हो जाएगा, इंटू दो बाई सौ, तो ये हो जाएगा पांच दशमलव पांच इंटू दो ग्यारह। तो अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी लोकसभा में 11 सीटें जीत जाती है और ये लोकसभा की 11 सीटें कम से कम 3 स्टेट से जीती, तो ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश की 80 में से 11 सीटें एक पॉलिटिकल पार्टी जीत गई तो नेशनल पार्टी बन जाएगी, नहीं, 3 अलग अलग स्टेट से एटलीस्ट 11 टोटल सीटें जीती हो लोकसभा की तो ही वो नेशनल पार्टी बनेगी। अगर एक ही स्टेट से वो 11 सीटें जीत गई लोकसभा की तो नहीं बनेगी। समझ गए बात को?
तो लोकसभा में टू परसेंट ऑफ द सीट्स और साथ साथ वो टू परसेंट ऑफ द सीट्स आपकी तीन स्टेट से आई हो। और तीसरा पॉइंट, अगर वो पार्टी स्टेट पार्टी डेजिग्नेटेड है चार स्टेट्स में तो वो नेशनल पार्टी ऑटोमेटिकली बन जाएगी। ये चार स्टेट्स का फंडा क्या है? चार स्टेट्स का फंडा ये है क्योंकि छह percent of the valid vote कहां से खींचे जा रहे थे? चार अलग अलग या उससे ज्यादा स्टेट से खींचे जा रहे थे, चाहे लोकसभा के चाहे general elections of the legislative assembly के। पहला पॉइंट क्या था कि लोकसभा के सारे स्टेट्स में इलेक्शन हो रहे हैं तो चार या चार से ज्यादा स्टेट्स में छह परसेंट वोट, या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली चार स्टेट्स के वोटिंग हो रही है उसके छह परसेंट से ज्यादा के वोट। तो ये कंडीशंस फुलफिल होती है तो क्या बन जाएगी वो पार्टी? नेशनल पार्टी बन जाएगी। और अगर वो पार्टी ऑलरेडी चार स्टेट्स में स्टेट पार्टी है तो ऑटोमेटिकली नेशनल पार्टी बन जाएगी। तो ये तीन भाई तरीके हैं जिससे एक पार्टी नेशनल पार्टी बन सकती है। अब बात करते हैं condition for recognition as a state party. यहां पे क्या बात की जा रही है? पहला पॉइंट देखिए, if it secures six percent of the valid votes polled in the state at a general election to the legislative assembly of the state concerned, and in addition it wins two seats in the assembly of the state concerned. तो भाई किसी एक स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन हुए और उसमें छह परसेंट वैलिड वोट्स एक पॉलिटिकल पार्टी जीत गई और साथ साथ उस स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली में दो सीटें जीत गई, तो वो वहां पे स्टेट पार्टी बन जाएगी। दूसरा, if it secures six percent of the valid votes polled in the state at general election to the Lok Sabha from the state concerned and it wins one seat in Lok Sabha from the state concerned. किसी स्टेट में लोकसभा के इलेक्शन चल रहे हैं और लोकसभा के इलेक्शंस में उस स्टेट के जितने भी वैलिड वोट्स पोल्ड हुए उसके छह परसेंट मिले पॉलिटिकल पार्टी की, और उस स्टेट को लोकसभा में जितनी भी सीटें एलोकेट की गई हैं उसमें से एक सीट लोकसभा में वो पॉलिटिकल पार्टी ले गई तो वो स्टेट पार्टी बन जाएगी। तीसरा, if it wins three percent of the seats in the legislative assembly at a general election to the legislative assembly of the state concerned of three seats in the assembly, whichever is more. अब देखिए पहला था सिक्स परसेंट, यहां है तीन परसेंट, ठीक है ना भाई। लेकिन ये six percent of the valid votes था और यहां तीन परसेंट ऑफ द सीट्स हैं। तो भैया एक जनरल इलेक्शन में एक लेजिस्लेटिव असेंबली की थ्री परसेंट सीटें अगर ले जाता है कोई एक पॉलिटिकल पार्टी, या फिर कम से कम उस लेजिस्लेटिव असेंबली में तीन सीट्स लेके जाती है वो पॉलिटिकल पार्टी, जो भी इन दोनों नंबर में से बड़ा होगा, विच एवर इज मोर। तो मान लीजिए कि एक स्टेट की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में डेढ़ सौ लोग हैं, इसका तीन परसेंट कितना हो जाएगा? साढ़े चार, तो मतलब कम से कम पांच सीटें। तो मतलब इस लेजिस्लेटिव असेंबली में अगर पांच सीटें जीत जाती कोई एक पॉलिटिकल पार्टी तो वो क्या बन जाएगी? वो बन जाएगी आपकी स्टेट पार्टी उस पर्टिकुलर स्टेट में। या फिर मान लीजिए कि किसी एक स्टेट में मान लीजिए साठ सीटें, ठीक है भाई, अभी एक स्टेट की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में 60 सीटें हैं, तो 60 सीटों का 3% कितना होगा, 1.8, यानी उसको उस स्टेट में 2 सीटें चाहिए। लेकिन यहां सुनिए, या तो 3% of the seats in legislative assembly या 3 seats in the assembly, whichever is more. तो अगर किसी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में 60 ही सीटें हैं तो उसका 3% तो 1.8 हुआ ना, तो मतलब 2 सीटें चाहिए। लेकिन अब उसको 3 सीटें चाहिए, क्योंकि तीसरा वाला पॉइंट ये बोलता है कि या तो 3% of the state legislative assembly या 3 सीटें, विच एवर इज मोर। तो भैया अगर 3% ओवरऑल सीट्स का ज्यादा निकल के आ रहा तो वो लाना पड़ेगा, और अगर वो कम निकल के आ रहा तो कम से कम 3 सीटें चाहिए स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, तब आप स्टेट पार्टी माने जाओगे। फिर भाई एक स्टेट से लोकसभा में जितनी भी सीटें एलोकेटेड हैं उसमें one is to twenty five के रेशियो में, तो मान लीजिए किसी एक स्टेट से लोकसभा में 50 सीटें एलोकेटेड हैं, किसी एक स्टेट में लोकसभा से 50 सीटें एलोकेटेड हैं, और इस 50 सीटों में वन इज टू पच्चीस के रेशियो में अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी सीटें जीत लेती है लोकसभा में तो वो स्टेट पार्टी बन जाएगी। तो मान लीजिए अगर किसी स्टेट में एक किसी स्टेट की लोकसभा में 50 सीटें हैं और 50 सीटों में से कम से कम 2 सीटें एक पॉलिटिकल पार्टी ले जाती है तो वो स्टेट पार्टी बन जाएगी। क्यों? क्योंकि वो लोकसभा में सीटें ले पा रही है। मान लीजिए किसी एक स्टेट से लोकसभा में 25 सीटें हैं, ठीक है, तो भैया इन 25 सीटों पे एक सीट भी अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी जीत जाती है उस स्टेट से तो वो स्टेट पार्टी बन जाएगी। समझ गया ना? तो if it wins one seat in the Lok Sabha for every 25 seats और any fraction thereof allocated to the state in the general election to the Lok Sabha from the state concerned. तो भाई उस स्टेट से लोकसभा में जितनी भी सीटें हैं, हर 25 सीटें जो कि उस स्टेट से लोकसभा की हैं, उसमें से एक सीट भी अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी लेके जाती है तो भाई वो स्टेट पार्टी बन जाएगी। और फाइनली पांचवा वाला पॉइंट, और ये पांचवा वाला पॉइंट 2011 में जोड़ा गया है कि if it secures 8% of the total valid votes in the state and general election to the Lok Sabha from the state और to the legislative assembly of the state. कहने का मतलब यह है कि भाई एक जनरल इलेक्शन हो रहे हैं लोकसभा के, तो उस लोकसभा के इलेक्शंस में स्टेट में जो भी वोटिंग पड़ी उस स्टेट की वोटिंग का टोटल वैलिड वोट्स का 8% वैलिड वोट्स अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी ले जाती है तो स्टेट में वो स्टेट पार्टी बन जाएगी। या फिर उस स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली के चुनाव हो रहे हैं और वहां पे 8% ऑफ the valid votes ले जाती है तो भी वो स्टेट पार्टी बन जाएगी। 2019 में 7 नेशनल पार्टीज थी, 52 स्टेट पार्टीज थी, 2354 रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी थी। ठीक है भाई, नेशनल पार्टीज और स्टेट पार्टीज को ऑल इंडिया पार्टीज बोला जाता है, सॉरी नेशनल पार्टीज को ऑल इंडिया पार्टीज बोला जाता है, स्टेट पार्टीज को रीजनल पार्टीज इंडिया में बोला जाता है। अभी लक्ष्मीकांत के सिक्स्थ एडिशन में ये बता रखा है कि कब जनरल इलेक्शंस हुए, उस समय पे कितनी पॉलिटिकल पार्टीज थी, 2019 में कितनी नेशनल पार्टीज थी, अलग अलग स्टेट्स में जो भी स्टेट पार्टीज हैं उनके सिंबल क्या हैं, उनका नाम क्या है। तो ये सब आप अपने स्टेट के हिसाब से पढ़ लीजिए, हमें पूरे देश का रटने की जरूरत नहीं है, उतना इंपॉर्टेंट है नहीं। चैप्टर नंबर 69 खत्म होता है, अगली वीडियो में चैप्टर नंबर 70 मिलेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो पे लाइक का बटन, अच्छा स्टार कैंपेनर्स वाली पीपीटी तो मैंने समझा दी आपको, यहाँ पे आप चाहो तो पढ़ लो। तो वीडियो पे लाइक का बटन जरा जरूर पूछना दोस्तों, शेयर और सब्सक्राइब कर देना चैनल को, लाइक और कमेंट से एंगेजमेंट्स बढ़ते हैं। मुझसे बातचीत करने के लिए आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, थोड़ा लेट हो सकता है जवाब देने में, हो सकता है थोड़ा ज़्यादा लेट हो जाए, बट थोड़ा सा पेशेंस रखिए। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको अलग अलग लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाएगी। जो भी मैं आपको डेली करंट अफेयर्स की वीडियोस बनाता हूँ, डेली एडिटोरियल्स की वीडियो बनाता हूँ, इंडिविजुअल करंट अफेयर्स के टॉपिक्स की वीडियो बनाता हूँ, उन सब की पीडीएफ मैं वहाँ पे अपडेट करता रहता हूँ। साथ साथ विनीत सर की जो डेली करंट अफेयर्स क्विज की वीडियोस बनती है उनको भी रेगुलरली देखते रहिए, तो आपको उससे भी काफ़ी आइडिया मिल जाएगा। डेली बेसिस पे आपकी प्रिपरेशन होती जाएगी और उस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। जो भी मेरे यूट्यूब पे नोटिफिकेशंस नहीं आते हैं उसके लिए वीडियो का अपडेट मैं टेलीग्राम में भी देता हूँ, इसलिए टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लो। Good bye.